आगे बढ़ते हैं बात सीएम की, क्योंकि सीएम की एमएलए एमपी के साथ वीसी रद्द हुई है। आज सुबह ग्यारह बजे होनी थी वीसी। सीएम की एमएलए एमपी के साथ वीसी रद्द, आज सुबह ग्यारह बजे होनी थी वीसी। जयपुर व अजमेर संभाग से होनी थी चर्चा, लेकिन अब वीसी रद्द करने का हुआ है फैसला। जयपुर व अजमेर संभाग से चर्चा होनी थी, लेकिन अब वीसी के रद्द होने के कारण ये फैसला हुआ। पीएम के साथ सीएम की वीसी के कारण ये निर्णय लिया गया है। अब जयपुर और अजमेर के लिए तय होगा समय बाद में। और नरेश शर्मा हमारे संवाददाता ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं। नरेश, ग्यारह बजे ये वीसी होनी थी और अब अलग समय निकाला जाएगा। कारण जो है वो ये कि पीएम के साथ वीसी होनी है, उसका समय तीन बजे है। क्या कुछ जानकारी आपके पास?
बिल्कुल खुशबू, देखिए रात को करीब साढ़े ग्यारह बजे तक मुख्यमंत्री अशोक गहलोत वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर रहे थे। कल करीब बारह साढ़े बारह घंटे वो एमएलए और एमपी से मुखातिब हुए थे।
जी
और जो जयपुर और अजमेर की जहाँ तक बात है, ये वीसी पहले कल ही होनी थी, लेकिन चूंकि और संभागों में ज्यादा समय लग गया था इसलिए उसका समय आज कर दिया था ग्यारह बजे का। लेकिन उसके बाद जब प्रधानमंत्री की वीसी का समय आ गया तो ऐसे में मुख्यमंत्री को उस वीसी की भी तैयारी करनी है, अभी ग्यारह बजे अधिकारियों से बातचीत करनी है, चर्चा करनी है। तो ऐसे में चूंकि जयपुर और अजमेर बड़े संभाग है, बड़े जिले हैं यहाँ पे, तो ऐसे में संभव नहीं है कि पीएम की वीसी के पहले ये वीसी खत्म हो जाए। ऐसे में अब नए सिरे से एक्सरसाइज होगी, नए सिरे से समय तय होगा। लेकिन ये जरूर है कि यहाँ के भी जो विधायक है, जो सांसद है और इन जिलों से जुड़े जो मंत्री है, उन सबसे मुख्यमंत्री बात करेंगे। लेकिन समय है वो फिर से निर्धारित किया जाएगा, फिर से कार्यक्रम बनाया जाएगा।
हम्म बिल्कुल। और नरेश, जैसा कि ये वीसी रद्द हुई है तो आप बता रहे बड़े संभाग है और लंबा वक्त लग सकता था। बात अगर पीएम के साथ वीसी की करें तो क्या लगता है नरेश, आज कौन से मुद्दे रहेंगे जिसपे सबसे ज्यादा फोकस रहेगा? और जैसे पिछली बार भी मुख्यमंत्री ने तमाम बड़ी बातें सामने रखी थी।
बिल्कुल, देखिए आज की जो पीएम की वीसी है वो तीन बजे से है और खास बात ये रहेगी, जो हमें सूचना मिली है कि इस बार पीएम है वो तमाम मुख्यमंत्रियों से बात करेंगे और दो फेज में ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होने की संभावना है।
हम्म
तो जो प्रमुख मुद्दे हैं राजस्थान से जुड़े हुए, उनको पहले भी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने उठाया है और एक बार फिर उन मुद्दों को उठाया जाएगा। खासकर श्रमिकों का मामला हो, आर्थिक पैकेज की बात हो, ट्रेन की बात हो, जो मजदूर फंसे उनको हो, तो तमाम बात जो है वो चर्चा यहाँ पे होगी जब प्रधानमंत्री के साथ मुख्यमंत्री अशोक गहलोत बात करेंगे।
जी
और देखिए पांचवी वीसी है उसको जब पीएम मुख्यमंत्री क्या करेंगे। पिछली बार जो वीसी हुई थी उसमें पीएम मुश्किल से नौ मुख्यमंत्रियों से ही बात कर पाए थे, जिसके बाद ने नाराजगी भी दिखाई थी। ऐसे में और महत्वपूर्ण ये वीसी इसलिए भी हो जाती है कि सत्रह मई को लॉकडाउन है वो खत्म होने वाला है, तो उससे पहले राज्यों से राय लेना जरूरी है, क्योंकि देखिए बहुत बड़ा देश है, अलग अलग राज्यों में अलग अलग स्थितियां है, चाहे संक्रमण की बात करें या वहाँ के लोगों की बात करें, अलग अलग उनकी समस्याएं होती है क्षेत्रवार। तो ऐसे में जो मुख्यमंत्री है वही भली भांति जानते हैं कि उनके राज्य के लिए क्या स्थितियां ठीक रहेगी, किस तरह के नियम कायदे ठीक रहेंगे। तो इसी कारण से प्रधानमंत्री चाहते हैं कि सत्रह मई के बाद की स्थिति को लेकर जो फैसला किया जाए उससे पहले तमाम मुख्यमंत्री से एक बार राय ली जाए, उनकी राय मशवरा के बाद ही फैसला हो।
हम्म
क्योंकि देखिए धीरे धीरे है वो लॉकडाउन हालांकि खोलने की कोशिश की जा रही है, लेकिन जहां पे अभी संक्रमण की स्थितियां ज्यादा है, जहां कर्फ्यू लगे हैं, हॉट स्पॉट है, वहां तो अभी रियायत नहीं मिलेगी, लेकिन जहां पे संक्रमण कम है या जो ग्रीन जोन है वहां पे ज्यादा से ज्यादा रियायत कैसे दी जाए, इस पे भी चर्चा होगी।
हम्म
और खासकर लघु जो उद्योग है, छोटे उद्योग है, उनके लिए विशेष पैकेज के बारे में भी इस वीसी में चर्चा हो सकती है।
जी
और मुख्यमंत्री अशोक गहलोत भी इस मुद्दे को प्रमुखता से आज की वीसी में उठाएंगे।
बिल्कुल, चलिए लगातार नजर रहेगी। शुक्रिया आपका इन तमाम जानकारी।